पिछले को जुनों में कॉंग्रेस पार्टी और इंडिया लाइन्स के हमारे जो सयोगी दल हैं उनके साथ लगातार हमारा सीट शेरिंग पर सहमती बनती जा रही है ये विपक्ष के लिए एक सकरात्मक भटनाकरम है जिसका मैं स्वागत करता हूं और राहूल जी की यात्रा स से लगातार देश में एक आवाज बुलंद हो रही है यात्रा है याहूल गांदी जी की नौजवान किसान महिला हर वर्ट जो आज अपने आपको अप्यक्षित महसूस करता है उसके वाज बनने का काम रहा हो जी कॉंगेस पार्टी कर रहे हैं आज एक लंबे सफर के बाद यात्रा 14 जन्वरी को मनिपुर में चाले हुई थी हमसावा मौजूद थे आज बड़ी खुशी की बात है कि यात्रा उत्रबदेश से होती हुए आज आज प्रवेश करेगी और आज शाम को दौलपुर में यात्रा का स्वागत होगा भारी संख्या में आम जन किसान हर वर करने पर मजबूर यात्रा करने वाली है बड़े उत्सा के साथ हम सब लोग महां जा रहे हैं मुझे लगता है एक एतियासिक स्वागत होगा और इसके कुछ दिन बाद मत्रदेश के बाद दुबारा यात्रा आइस्थान में आएगी लेकिन आज धौलपुर में यात्रा के सब लोग जा रहे हैं और मुझे रगता है कि राहूल जी की यात्रा से हम सब को बहुत लाब इसे मिलने वाला है जर चालकरम पान making sure not किना है कितना पानी हमारे प्रदेश को मिलेगा जितना पानी के लिए पीने के लिए इंडस्री को मिलेगा की नहीं मिलेगा अभी बाशन हो रहे हैं रहा है लेकिन जो साक्षिर की हैं उस दस्तावेज पे सदन में पहरी बार उस MOU पर चर्चा हो रही है जिस MOU को सदन में रखा है नहीं गया हमें आज तक नहीं पता कि क्या बटवारा किया है मैं अतना ही चाहता हूं कि राहिस्थान के हितों के साथ कोई समझाता ना किया जाए और अब चुनाव आ रहे हैं तो यात्रा निकल रही है दन्यवाद की स्वागत की लेकिन जंता बताए कि मुझे पूरा बिश्वास है कॉंगेस पर्फॉर्मेंस पहले से बहुत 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 रहेगा और आइसा हमें कॉंगेस पर्टी जीतेगी उपर लीग हो गया प मुझे को राहूल जी पेंटा जी ने उठाया उसको यूपी सरकार को मानना पड़ा कि इस बात का प्रमान है कि अगर हम मचबूती से बात को रखेंगे तो हमारी बात को सुना जाएगा जब यह तीन काले कानून बने थे किसानों बेखेंगे और अंत में भाजपा ने अपनी कल्थी को सुविकार किया तीन काले कानून वापिस लिए और शर्त यह रखी थी कि हम एमस्पी पर एक कानून लेकर आएंगे उसको एक लीगल फ्रेमबक में लेकर आएंगे मुझे खेद है कि एक बार दुबारा वादा खिलाफी हो रही है और मुझे खुशीज बात किये कि कॉंग्रेस पार्टी ने सबसे पहली गारेंटी थी है कि अगरम सरकार बनाएंगे 1224 को लोकस्वा चुनाव के बाद तो हम लोग अपनी सरकार में MSP पर कानून बनाएंगे यह ब वर्दाव अगर अन्यदाता को साथ हो रहा है आप समझ सकते हैं कि बाद कर रहे हैं किसान इतेशी है आई कि